हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो का जो हम कंटेंट लेकर आए हैं तो ये कंटेंट आपके लिए मतीराम से संबंधित है। मतीराम जो है, हिंदी में ब्रजभाषा के कवि रहे हैं और ब्रजभाषा के साथ साथ ये रीतिकाल के कवि हैं मतीराम जी। चलिए पूरी जानकारी और पूरी जीवनी इनकी समझते हैं अच्छे से। इनके द्वारा रचित रसराज और ललित ललाम नामक दो ग्रंथ रहे हैं। ब्रजभाषा के कवि थे और रीतिकाल के कवि रहे हैं, परंतु कुछ खोजबीन के बाद पता चलता है कि इन्होंने जो है आठ ग्रंथ लिखे हैं, पर लेकिन आठ ग्रंथों की रचना शैली उनमें आए और उनमें संबंधित विवरणों के आधार पर स्पष्ट ज्ञात होता है कि मतीराम के नाम के दो कवि रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको देव की जब जीवनी कराई थी उसमें भी मैंने आपको बताया था कि देव नाम के भी दो तीन कवि रहे हैं, ऐसे ही मतीराम के भी दो तीन कवि रहे हैं। लेकिन प्रसिद्ध जो मतीराम हैं उनकी फूल मंजरी, रसराज, ललित ललाम और जो है सतसई रचनाएं हैं। दूसरे मतीराम के द्वारा जो रचित ग्रंथ हैं वह अलंकार, पंचाशिका, छंदसार, पिंगल और संग्रह या वृत्त कौमुदी, साहित्य सार और लक्षण श्रृंगार है। तो आपके सिलेबस में जो मतीराम हैं उनके द्वारा फूल मंजरी है, रसराज है और ललित ललाम है, ठीक है। और जो पद लिए गए हैं वो ललित ललाम में से ही लिए गए हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब थोड़ा इनका जन्म समझते हैं विस्तार से। मतीराम जी का जो जन्म हुआ वो सिक्सटीन सेवनटीन में उत्तर प्रदेश के कानपुर ज़िले में स्थित तिकवापुर त्रिव त्रिविक्रमपुर में हुआ था। और पहले इसका जो नाम था त्रि त्रिविक्रमपुर था। और उसके बाद वे आचार्य कवि चिंतामणि तथा भूषण के भाई थे। चिंतामणि भी जो माने गए हैं रीतिकाल के कवि माने गए हैं। और इनको जो है चिंतामणि को रामचंद्र शुक्ल जी ने रीतिकाल का प्रवर्तक भी माना है। और भूषण जो रहे हैं वो रीतिकाल के वीर कवि में गिने जाते हैं। अब आगे देखते हैं, इसका उल्लेख जो है वंश भास्कर व तजकिरे सर्वे आज़ाद हिंद में हुआ है। किस बात का उल्लेख हुआ है वहाँ पर? इस बात का उल्लेख हुआ है कि चिंतामणि और ये भूषण के भाई थे। कौन? मतीराम जी। भूषण ने अपने को कश्यप गोत्रीय कान्यकुब्ज त्रिपाठी रत्नाकर का पुत्र बताया है। और चरखारी नरेश विक्रमादित्य के राज्य कवि बिहारी लाल ने विक्रम सतसई की टीका रस चंद्रिका में अपना परिचय दिया है। तो इसमें इन्होंने ये बताया है कि जो भूषण जी थे उन्होंने अपना आप को कान्यकुब्ज त्रिपाठी रत्नाकर का पुत्र बताया है। और जो है राज्य कवि जो बिहारी लाल थे उन्होंने विक्रम सतसई की टीका रसचंद्रिका में अपना परिचय दिया है। भूषण और बिहारी लाल एक ही गोत्र के थे।
यहाँ पर इन्होंने भूषण और बिहारी लाल के बारे में ज़िक्र किया है। भूषण और बिहारी लाल एक ही गोत्र थे और मतीराम उनके पर बाबा थे, पर नाना नहीं थे। अन्यथा ये मतीराम से अपना संबंध न जोड़कर अपने समगोत्रीय पूर्वज भूषण भूषण ने अपना जो है अधिक स्पष्ट संबंध स्पष्ट करते हैं, इसलिए दूसरे वत्स गोत्रीय मतीराम इन मतीराम से भिन्न हैं। तो यहाँ पर ये थोड़ा आपको क्लियर किया गया है कि जो पहले मतीराम आपको बताए गए हैं वो थोड़ा उनसे अलग है और जो मतीराम आप पढ़ रहे हैं वो जो है उनका संबंध किससे है, भूषण और बिहारी लाल से रहा है। अब आते हैं मतीराम और भूषण का भाई भाई का संबंध था और यह ललित ललाम और शिवराज भूषण में दिए गए अलंकारों के समान लक्षणों से भी स्पष्ट होता है। शिवराज जो भूषण है वो भूषण के भूषण ने ललित ललाम से निसंकोच लक्षण ग्रहण किए हैं। यहाँ पर इन्होंने ये क्लियर किया है कि जो ललित ललाम मतीराम के द्वारा लिखा गया उसके जो लक्षण थे तो वह उन्होंने ग्रहण किए। किसने? भूषण जी ने। मतीराम जी का अधिकांश समय कहाँ गुजरा? बूंदी दरबार में, यानी कि बूंदी के दरबार में रहे और उसके बाद वहाँ के जो हाड़ा हांडा राजाओं का वर्णन उन्होंने चरिचित्रण उन्होंने बड़े ही प्रभावशाली ढंग से किया है। जो वहाँ के राजा थे उनका चरिचित्रण मतीराम जी ने बहुत ही अच्छे ढंग से और प्रभावशाली ढंग से किया है। इन्होंने गढ़वाल के परमार वंश के राजा फतेह शाह के दरबार को भी सुशोभित किया था। चलिए अब आगे देखते हैं। अब आते हैं इनकी कृतियों पर। जो इनकी रचनाएँ हैं उनको अच्छा थोड़ा विस्तार से समझते हैं। इनकी जो प्रथम कृति रही है वह फूलमंजरी रही है, जो इन्होंने 1978 में जहांगीर के लिए बनाई और इसी के आधार पर इनका जन्म जो है 1660 के आसपास का स्वीकार किया गया है। क्योंकि फूलमंजरी की जो रचना है वह 18 वर्ष के लगभग रहे होंगे जब उन्होंने की थी। इनका दूसरा ग्रंथ जो है रसराज रहा और इसकी बहुत ही प्रसिद्ध मुख्य आधार है और यह श्रृंगार रस और नायिका भेद पर लिखा ग्रंथ है और रीतिकाल में बिहारी सतसई के समान ही यह भी लोकप्रिय हुआ है। अब ये जो बिहारी सतसई है ये बिहारी लाल के द्वारा लिखी गई है और ये एक ही इन्होंने रचना की और काफ़ी ये प्रसिद्ध भी हुए एक ही रचना करके। ऐसे ही मतीराम की जो रसराज है उसका जो इन्होंने जिक्र किया है कि इनके ही समान इसका भी प्रसिद्धि का आधार रहा है। आगे देखते हैं, इसका रचना काल संवत है 1690 और 700 के मध्य माना गया है। इस ग्रंथ में सुकुमार भावों का अत्यंत ललित चित्रण है और इनके अनेक छंद हिंदी साहित्य के उत्कृष्ट छंदों में परिगणित होते हैं। यानी कि जो इसके छंद लिए गए हैं इसमें वो अच्छे अच्छे उच्च उच्च कोटि के छंदों में गिने जाते हैं। यह रसिक जनों का कंठहार है और इसकी अनेक टीकाएं भी हुई हैं।
अब आते हैं ललित ललाम पर। इनका तीसरा ग्रंथ ललित ललाम बूंदी नरेश भाव सिंह के आश्रय में लिखा गया अलंकारों का ग्रंथ है। इसको याद रखिए कि जो ललित लाम ललाम है वो कहाँ लिखा गया? बूंदी नरेश भाव सिंह के जो आश्रय में जब ये रहते थे वहाँ लिखा इन्होंने, और ये अलंकार ग्रंथ है। इसका रचना काल 1720 1720 के आसपास माना जाता है। इस ग्रंथ में लक्षण चंद्रालोक कुवलयानंद नामक संस्कृत ग्रंथों के आधार पर है, यानी कि जो ग्रंथ दो हैं इनके आधार पर इसकी रचना हुई है। पर उदाहरण उन्होंने अपने ही दिए हैं इसमें इसमें रसराज के भी कुछ छंद आए हैं, जो रसराज इनकी रचना है वहाँ से भी इन्होंने कुछ छंद इसमें लिए हैं। रसराज की निश्चल भावुकता के स्थान पर इसमें सूक्ष्म कल्पनाशीलता स्पष्ट होती है। वहाँ पर निश्चल जो है भावुकता है, लेकिन यहाँ पर सूक्ष्म कल्पनाशीलता ली गई है। मतीराम की अंतिम रचना सतसई है। यह संकलन संवत 1740 के आसपास बिहारी सतसई के उपरांत किया गया लगता है। इसकी रचना भूप भोगनाथ के लिए की गई थी। सतसई में सरस व ललित ब्रजभाषा के दोहे हैं। अधिकांश विषय श्रृंगार की नीति संबंधी है। अब यहाँ पर सतसई जो ये रचना हुई है तो इसलिए इसको ऐसा बोला गया कि पहले बिहार सतसई के जो है बाद में इसको, इसके आधार पर इसको रचना की गई है। यद्यपि मतीराम के सभी ग्रंथ जो है महत्वपूर्ण हैं, फिर भी सबसे अधिक जो महत्वपूर्ण इनके ग्रंथ माने गए हैं सतसई, रसराज और ललित ललाम को माना गया है। तो अगर आप जीवनी पढ़ेंगे तो जीवनी के साथ साथ इन तीनों रचनाओं को अच्छे से पढ़ लेना। आप इनके बारे में लिखते हैं तो आपके नंबर डेफिनेटली अच्छे बनेंगे अगर जीवन परिचय मतीराम जी का आता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो छोटा सा लाइक तो बनता है, एक शेयर भी बनता है और एक कमेंट भी ज़रूर बनता है, करिए। अगर हिंदी मिरर से नहीं जुड़े हैं, आजकल जीवन परिचय कराए जा रहे हैं हिंदी मिरर पर, तो जुड़ जाइए। इसके बाद अभी हम आपको देव और श्रीधर पाठक और आज आपको हमने मतीराम, इसके बाद हम आपके लिए रामधारी सिंह दिनकर का जीवन परिचय लेकर आएंगे। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ और लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। अगर आपके सिलेबस में मतीराम की जीवनी नहीं है तो हो सकता है किसी और के सिलेबस में मतीराम की जीवनी हो, तो शेयर ज़रूर कीजिए। हो सकता है उन तक ये कंटेंट पहुंच जाए जिनको मतीराम की जीवनी चाहिए। और एक कमेंट ज़रूर बनता है, करिए। हिंदी मिरर के साथ जुड़ जाइए।